नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अंकेत और आप देख रहे हैं मितल टेकिनिकल्स यूट्यूब चैनल दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे और सब लोग के अच्छे अर्निंग हो रही होगी तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा बिटकोईन के प्राइस के बारे में आप लोगों ने न्यूज में सुनी लिया होगा या आप लोगों ने न्यूज पढ़ भी लियोगी कि बिटकोईन ने धमाका कर दिया है क्या चल रहा है market में किसी को कुछ नहीं पता bitcoin कैसे उपर जा रहा है क्या हो रहा है वो सारग process में आपको इस वीडियो में बताऊँगा तो इस वीडियो को सबस्क्राइब करें तक जरूर देखेगा मैं आप लोग को bitcoin की जो भी current में price चल रही है वो दिखा देता हूँ current में इसकी क्या price चल रही है देखे मैंने market cap खोल लिया है यहां पर जो इसकी आप current में price देख सकते हैं वो चल रही है यहां तक की दो दिन में ये 3000 डॉलर उपर गई है तो आप लोग खुद सो सकते हैं कि इसमें क्या चल रहा है एक दिन में 3000 डॉलर कैसे उपर जा सकती है आज तो कभी ऐसा नहीं हुआ है लेकिन ये कुछ एक महीने में ऐसा हो रहा है बहुत तेजी से इसकी rate उपर जा रही है मैंने आप लोग को पहले भी बताया था जब इसकी rate 1000 से नीचे थी 9000 डॉलर पे थी तब मैंने आप से कहा था इसकी rate 1000 डॉलर को cross करेगी और वो 1000 डॉलर को cross कर चुकी है मैंने आप से तब भी कहा था कि आप इसको hold करके रखिए इसको sell out मत करिए क्योंकि इसकी rate आगे और जाने की संभावना है और जिसने मेरी बात सुनी होगी जिसने अपने bitcoin को hold नहीं किया होगा वो आज अच्छे काचे profit में होगा चलिए मैं आपको अब news की तरफ लेके चलता हूँ देखिए coin telegraphy की तरफ से news आई थी जहाँ पे bitcoin 15,000 डॉलर क्रॉस कर गया था लेकिन वो अब 17,000 डॉलर भी क्रॉस करके आ चुका है जो अभी current rate मैंने आप लोगों को दिखाई थी current rate इसकी क्या चल रही है यहाँ पे देख सकते हैं आप another day another thousand dollar bitcoin hits 15,000 डॉलर तो आप नीचे देख सकते हैं जो यहाँ पे news दे रखी है आप पूरी news यहाँ से इसमें पढ़ सकते हैं तो अब बात आती है कि क्या यह सही time है कि हम bitcoin को buy करें या जो हमारे पास bitcoin अल्री पड़े हैं हम उसको sell out करें तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं जो इसकी price है वह बहुत high जा चुकी है अगर आप लोगों के पास bitcoins है तो आप उसको sell out कर सकते हैं आप लोगों का अच्छा का सा profit यहां से निकल गया है तो sell out कर सकते हैं लेकिन माना जा रहा है आगे आने वाले time में इसकी जो rate है वह 20,000 dollar के करीब पहुंच जाएगी लेकिन अभी इसमें काफी हो चुकी है तो इसमें कुछ न कुछ correction आएगा बीच में एक हजार दो हजार डॉलर जरूर गिरेगी तो अगर आप लोग खरीदने का सोच रहे हैं तो कुछ time wait कर लीजिए एक अपते दस दिन का wait कर लीजिए क्योंकि एक अपते दस दिन में इसका correction आ जाएगा और correction आने के बाद rate में कम से कम भी एक हजार से दो हजार डॉलर इसकी गिरावट देखने को मिलेगी अब बात करते हैं bitcoin की rate बढ़ रही है तो हमारे alt coins की rate क्यों गिर रही है जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ अभी तो alt coin की rate देखी है आप देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी बढ़ने लगी है लेकिन कल मैं आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मेरा exam था तो जो आप green green में देख रहे हैं वो पुरा red हो चुका था bitcoin की rate इतनी तेजी से बढ़ रही थी अभी आप देख सकते हैं थोड़ी सी bitcoin की rate जो हुई है वो कम गई है तो alt coins की जो हमारी है वो rate थोड़ी बढ़ने लगी है तो घबराने वाली बात नहीं है दोस्तों अगर आप लोगों के पास bitcoin है अगर आप लोग चाहते हैं उसको hold करना तो hold कर सकते हैं आने वाले time में इसकी price और भी बढ़ने की संभावना है अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका अच्छा-कासा profit यहां से निकल गया है तो आप चाहे तो इसको sell out भी कर सकते हैं और जो इसको नया buy करना चाहते हैं मैं उनसे कहूँगा कि कुछ दिन रुख जाईए क्योंकि इसमें अभी correction आने वाली है तो थोड़ी बग correction आए जब इसकी price 1000-2000 dollar गिर जाए तब आप इसको easily buy कर सकते हैं तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को यह information पसंद आई होगी अगर information पसंद आई तो एक like का बटन दबा दीजिए कोई problem आती है तो मैं comment box में लिखिए और ऐसी मेर्दा interesting वीडियो देखने के लिए जल्दी से माई channel को subscribe कर लिए तो मिलते हैं नई वीडियो में एक नए topic के साथ thanks for watching आपका दिन शुबो